Hello friends, मैं Dr Rekha आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको Dengue fever ke bare me कुछ जानकारी दूंगी। डेंगू आजकल बहुत ज़्यादा फैल रहा है क्योंकि जैसे ही बरसात आती है तो बरसात अपने साथ साथ बहुत सारी बीमारियों को भी लेकर आती है। उसी के साथ एक बहुत ही ज़्यादा फैलने वाली बीमारी है Dengue fever. Dengue fever होता कैसे है? Dengue fever जो होता है वो एक मच्छर के काटने से होता है। ये जो मच्छर होता है एक फीमेल मॉस्किटो होता है जिसका नाम होता है एडिस एगेप्टी। जब ये मच्छर हमें बाइट करता है तो इसका जो वायरस होता है वो हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर जाता है और जब ये एंटर करता है तो उसके चार से चौदह दिन के अंदर हमारी बॉडी में जो है वो डेंगू के सिम्टम्स आने शुरू हो जाते हैं। डेंगू के जो Dengue fever होता है इसे तीन टाइप में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला जो है वो है माइल्ड Dengue fever, उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है हेमरेजिक फीवर और थर्ड नंबर पे आता है डेंगू शॉक फीवर। तो सबसे पहले Dengue fever जो होता है उसमें क्या होता है कि जैसे ही मॉस्किटो ने आपको बाइट किया उसके कुछ दिनों बाद आपकी बॉडी में कुछ सिम्टम्स आने लगेंगे, जैसे कि आपको बहुत तेज़ फीवर आएगा। होता है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड डे तो पेशेंट को बहुत ज़्यादा हाई ग्रेड फीवर रहता है, फिर फोर्थ डेज़ में अचानक से फीवर जो है वो डाउन हो जाता है और फिफ्थ डे से फिर से फीवर राइज होता है और बहुत ज़्यादा हाई ग्रेड का फीवर पेशेंट फील करता है। इसके साथ साथ पेशेंट को हेडेक होता है, फ्रंटल हेडेक, बहुत तेज़ सर दर्द फील करता है पेशेंट। आँखों में पेन होता है, आई बॉल में पेशेंट पेन फील करता है, कॉन्स्टिपेशन होता है, बॉडी में पेन होता है, मस्कुलर पेन होता है। इसके साथ साथ जो हमारी लॉन्ग बोन्स होती हैं उसमें पेशेंट को बहुत ज़्यादा पेन होता है, इसीलिए Dengue fever को ब्रेक बोन फीवर भी कहा जाता है, हड्डियों का बुखार भी कहा जाता है। इसके साथ साथ पेशेंट को नोजिया होगा, उल्टी करने का मन होगा, वॉमिटिंग होगी, भूख नहीं लगेगी, ये सारे सिम्टम्स जो हैं ये डेंगू के फीवर में दिखाई देते हैं। अगर आपको ऐसे सिम्टम्स दिख रहे हैं, फीवर या वॉमिटिंग, कॉन्स्टिपेशन, आंखों में दर्द, सर में दर्द और बहुत सारे जॉइंट्स में पेन, तो तुरंत जाके डॉक्टर को विज़िट करिए, अपना डेंगू टेस्ट करवाइए, डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, क्योंकि जो ये Dengue fever है अगर आपने इसको स्टार्टिंग में ट्रीट कर लिया तो ये ठीक हो जाता है, अदरवाइज़ इसके बहुत ज़्यादा सीवियर जो है वो कंडीशन भी हो सकती है। इसीलिए लापरवाही बिल्कुल भी ना करें और तुरंत जाके अपने डॉक्टर को दिखाएं। आपने Dengue fever अपना ठीक नहीं किया तो ये सेकंड स्टेज में चला जाता है, haemorrhagic dengue fever. Haemorrhagic dengue fever में क्या होता है कि जितने भी हमारे ऑरिफाइसेस है वहाँ से ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है, जैसे कि हमारी नाक से ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाएगी, मुंह से ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाएगी, हमें स्टूल से ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाएगी, है ना, कहीं से भी हमारी जो है वो हैमरेज होना शुरू हो जाएगा। तो ये थोड़ी सी सीवियर कंडीशन होती है डेंगू की।
इसमें क्या होता है कि प्लाज्मा लीक होना शुरू हो जाता है, प्लाज्मा लीकेज होना शुरू हो जाता है। इसीलिए जब क्या होता है कि डेंगू हो जाता है तो उसमें प्लाज्मा जो है वो चढ़ाया जाता है। तो तीसरा, इस अगर ये कंडीशन भी आपकी अच्छे से ट्रीट नहीं होती है तो ये थर्ड स्टेज में चला जाता है, जिसे कहते हैं डेंगू शॉक्स। में क्या होता है कि कंटिन्यूस अगर आपको ब्लीडिंग होती रहेगी तो पेशेंट शॉक में चला जाता है। इसमें क्या होता है कि पेशेंट की डेथ भी हो सकती है। तो कभी भी अगर डेंगू के अगर आपको सिम्टम्स महसूस होते हैं तो तुरंत उसका ट्रीटमेंट लीजिए। इसके साथ साथ आ, कुछ प्रिकॉशन है जो हमें लेने चाहिए, क्योंकि ये स्पेशली मॉस्किटो बाइट से होता है और ये जो इसका जो मॉस्किटो होता है ये क्लीन वाटर में पनपता है। तो अपने आसपास कोशिश करिए कि वाटर इकट्ठा ना हो, मॉस क्योंकि वाटर इकट्ठा होगा तो उसमें मॉस्किटो आएगा, तो वाटर इकट्ठा ना हो। दूसरा, फुल स्लीव्स के कपड़े पहने। अगर बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो उनको भी फुल स्लीव्स के कपड़े जो हैं वो पहनाएं ताकि मॉस्किटो बाइट उनको ना हो सके। बाहर जाने से पहले कोई भी मॉस्किटो रिपेलेंट्स अपनी बॉडी पे ज़रूर लगाएं या बॉडी कोई क्रीम या कोई स्प्रे ज़रूर यूज़ करें जिससे कि आपको मॉस्किटो बाइट ना हो। बेसिकली आपने मॉस्किटो बाइट को अवॉइड करना है और अपने घर के आसपास साफ़ सुथरा रखें ताकि वहाँ पे मच्छर ना पनप पाएँ। और इसमें अगर आपको डेंगू फीवर हो जाता है तो उसमें आपको क्या करना है, बहुत ज़्यादा वाटर का इंटेक करना है, लिक्विड का इंटेक बहुत ज़्यादा रखना है, अपनी डाइट में सीजनल फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करना है, बाहर का खाना बिल्कुल भी नहीं खाना है और एक अच्छे से डॉक्टर से अपनी परामर्श लेकर उसका ट्रीटमेंट ज़रूर कराना है। आशा करती हूँ कि डेंगू फीवर के बारे में आपको कुछ जानकारी मिली होगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.